हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करेंगे practice Set 13। तो practice Set 13 जो है उसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है फाइंड द LCM. तो चलो अब हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। LCM का फुल फॉर्म होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं अभी, फाइंड द LCM. हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है 12 और 15। तो मैं आपको बताती हूँ कि 12 और 15 का आप LCM कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको इसको फैक्टराइज करना होगा। फैक्टराइज करना आपने पिछले वीडियो में देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा। तो हमें 12 को करना होगा फैक्टराइज और 15 को फैक्टराइज करना होगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम 12 को करते हैं। तो 12 जो होगा वो 2 से डिवाइड हो सकता है, तो हम लिख सकते हैं टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, then टू थ्री ज़ा सिक्स एंड थ्री वन ज़ा थ्री। ये हमने 12 को फैक्टराइज कर लिया। अब हम 15 को करते हैं। ये हम 3 के टेबल से कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव वन ज़ा फाइव। तो सबसे पहले हमें जो भी नंबर दिया होगा उसको हमको फैक्टराइज करना होगा। उसके बाद हम इसके फैक्टर्स लिखते हैं। So what are the factors of 12? 12 के फैक्टर्स आप देख सकते हैं two into two into three. तो ये हम लिख लेते हैं two into two into three. अभी ये 15 है तो हम 15 के फैक्टर्स लिख लेते हैं। ये है थ्री इंटू फाइव। सो हमने इनके फैक्टर्स लिख लिए। अब हम इस फैक्टर से हम इसका LCM फाइंड आउट करेंगे। तो मैं एक छोटा सा फॉर्मूला आपको बता रही हूँ कि आप LCM जब आपको फाइंड आउट करना होता है तो LCM आपको निकालने के लिए आपको मल्टीप्लाई करना होता है कॉमन फैक्टर। सीएफ का मतलब है common factor into non common factor. तो यहाँ पे मैंने लिखा है सीएफ इंटू नॉन सीएफ, मतलब सीएफ का मतलब है common factor into non common factor जो होगा वो हम मल्टीप्लाई करेंगे LCM के लिए। अभी आप करते जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए पहले इसमें कॉमन फैक्टर, क्योंकि HCF में हमको सिर्फ कॉमन फैक्टर देखना होता है, बट LCM में common factor and we will multiply non common factor also. तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे 3 और ये 3, ये आप देख सकते हैं कि 12 में भी 3 कॉमन है और 15 में भी 3 कॉमन है। तो हमारा जो, अ, 3 होगा वो क्या हो जाएगा, कॉमन फैक्टर हो जाएगा। अभी आप देख सकते हैं 2 का आप कोई पेयर नहीं कर सकते हैं एंड 5 का भी कोई पेयर नहीं कर सकते। मीन्स ये 2, ये 2 और ये 5 जो है वो क्या हो जाएंगे, नॉन कॉमन फैक्टर हो जाएंगे।
So therefore LCM equals to, आपको मैंने क्या बताया था, LCM का मतलब common factor into non common factor. तो कॉमन फैक्टर क्या हो जाएगा हमारा थ्री। हमको ये वन टाइम लिखना है थ्री, because थ्री क्या है हमारा कॉमन फैक्टर है और कॉमन फैक्टर हमको सिर्फ एक बार लिखना होता है। तो थ्री हो जाएगा कॉमन फैक्टर इंटू, तो ये हमने कॉमन फैक्टर लिख लिया। अब नॉन कॉमन फैक्टर इसमें क्या क्या है, तो जो नॉन कॉमन फैक्टर है वो है टू, टू एंड फाइव। तो ये हम लिख लेते हैं टू इंटू टू इंटू फाइव। मैं अगेन ये एक बार रिपीट कर लेती हूँ। देखिए LCM निकालने के लिए आपको कॉमन फैक्टर और नॉन कॉमन फैक्टर को मल्टीप्लाई करना होता है। कॉमन फैक्टर का मतलब होता है जिनके पेयर बन रहे हैं और नॉन कॉमन का फैक्टर मतलब है जिनके पेयर नहीं बन रहे। तो हमने जब ये फैक्टर्स को इसके लिख लिया तो आप देख सकते हैं कि थ्री और थ्री दोनों क्या है इसमें कॉमन है। That means we can take three as a common factor. So हम थ्री में से सिर्फ एक वन लेंगे, three because it's a common factor. And this is the, उसके बाद जितने भी नॉन कॉमन फैक्टर बाकी हैं, जितने का भी पेयर नहीं बन रहा है, वो सारे नंबर्स को आपको लिखना होता है। जैसे two into three into, two into two into five, आप देख सकते हैं मैंने ये लिख लिया है। अब हम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो ये इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी। तो हमारा जो ट्वेल्व और फिफ्टीन है उसका LCM हो जाएगा सिक्सटी। स्टूडेंट इसको फाइंड आउट करने का एक और मेथड है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। आपको जो इजी लगेगा आप वो फॉलो कर सकते हैं। तो ये ट्वेल्व और फिफ्टीन को आपको साथ में लिख सकते हैं। उसके बाद आपको एक ऐसा नंबर देखना होगा जो दोनों से डिवाइड होता। तो हम लेते हैं यहाँ पे थ्री। तो आप देख सकते हैं कि थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो ये दोनों इसमें से डिवाइड हो सकते हैं। नाउ नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि फोर और फाइव दोनों किसी भी टेबल में नहीं आते हैं, तो हम यहाँ पे इसको स्टॉप करेंगे और हम LCM इसका लिख सकते हैं। तो LCM इक्वल्स टू हो जाएगा three into four into five. So three four ज़ा कितना हो जाएगा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व फाइव ज़ा sixty. So this is the second method. आप साथ में लिख के भी आप LCM फाइंड आउट कर सकते हो या फिर आप सेपरेटली भी फाइंड आउट करके कॉमन और नॉन कॉमन फैक्टर को मल्टीप्लाई करके आप इसका LCM जो है वो फाइंड आउट कर सकते हो। ओके, सो अब हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो सबसे पहले हम सिक्स को फैक्टराइज करेंगे, एट को फैक्टराइज करेंगे और टेन को फैक्टराइज करेंगे। तो सिक्स को हम फैक्टराइज कर सकते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स एंड थ्री वन ज़ा थ्री। एट को हम फैक्टराइज कर सकते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू फोर ज़ा एट टू टू ज़ा फोर एंड टू वन ज़ा टू। टेन को हम कर सकते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन एंड फाइव वन ज़ा फाइव। अभी हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं। तो सिक्स के फैक्टर क्या हो जाएगा, टू इंटू थ्री। एट के फैक्टर्स हो जाएंगे two into two into two और टेन के फैक्टर्स हो जाएंगे टू इंटू फाइव। अभी इसमें कॉमन फैक्टर क्या है वो हमको फाइंड आउट करना है। तो आप देख सकते हैं टू, टू और टू, मतलब ये क्या है, कॉमन फैक्टर है। उसके अलावा कुछ भी जो है, कुछ भी कॉमन नहीं है। That means in तीनों में जो पेयर बन रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए थ्री यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, इधर फाइव है, यहाँ नहीं है और यहाँ पे टू टू है। That means common factor क्या हुआ, टू हुआ। तो अब हम इसके LCM निकाल लेते हैं। तो therefore LCM, LCM equals to common factor. Common factor क्या है, टू है, इंटू नॉन कॉमन फैक्टर। तो बाकी जितने भी बचे हैं वो हो जाएंगे नॉन कॉमन फैक्टर। तो हम जितने भी बाकी हैं वो लिख लेते हैं, three into two into two into five. अभी हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा LCM जो है वो फाइंड आउट हो जाएगा। चलो इसको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो टू थ्री ज़ा हो जाएगा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर एंड ट्वेंटी फोर five ज़ा वन ट्वेंटी। तो ये हो जाएगा आपका LCM. एक और मेथड मैं बता देती हूँ स्टूडेंट आपको, आपको जो ठीक लगे आप वो फॉलो कर सकते हैं। इसमें हम इनको साथ में भी लिख सकते हैं, सिक्स एट एंड टेन। आप देख सकते हैं कि सिक्स एट और टेन जो है वो तीनों, अ, टू के टेबल में आते हैं। तो हम इसको डिवाइड कर सकते हैं टू के टेबल से। तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स और ये हो जाएगा टू फोर ज़ा एट एंड टू फाइव ज़ा टेन। अभी इसमें से कोई भी ऐसे टू नंबर्स नहीं है जो और फर्दर डिवाइड हो सकते हैं। अगर टू पे भी एटलीस्ट डिवाइड हो, हो रहे हों तो हम नेक्स्ट स्टेप कर सकते हैं, बट यार तो थ्री नंबर्स जो आए हैं थ्री फोर फाइव वो किसी भी एक सिंगल नंबर से डिवाइड नहीं हो सकते हैं। तो हम इसको यहीं पे स्टॉप करते हैं और LCM लिख लेते हैं। तो LCM हो जाएगा हमारा two into three into four into five. आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका LCM जो होगा वो आएगा वन ट्वेंटी। तो ये हो गया सेकेंड मेथड, और यहाँ पे हमने इसको सेपरेटली किया, वो भी एक मेथड है। आपको जो इजी लगता है उसको आप फॉलो कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हम स्टार्ट करते हैं। तो हम फैक्टराइज करते हैं एटीन एंड थर्टी टू को।
तो 18 को हम स्टार्ट करते हैं, इसको हम फैक्टराइज कर सकते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री वन ज़ा थ्री। थर्टी टू को हम फैक्टराइज करते हैं, टेबल ऑफ टू से हम करते हैं, तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर एंड टू वन ज़ा टू। तो ये हमने फैक्टराइज कर लिया एटीन और थर्टी टू को। अभी हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं। तो एटीन के फैक्टर्स हो जाएंगे two into three into three और थर्टी टू के फैक्टर्स हो जाएंगे two into two into two into two into two. तो इसके कॉमन फैक्टर क्या हो जाएगा, ये टू और ये जो टू है ये क्या हो जाएगा, इसका कॉमन फैक्टर हो जाएगा। तो अब हम लिख लेते हैं therefore L C M equals to common factor को हम पहले लिख लेते हैं, टू जो है वो कॉमन फैक्टर हो जाएगा। उसके बाद जितने भी नॉन कॉमन फैक्टर हैं वो हम लिख लेते हैं इसको। तो two into three into three into two into two into two into two. तो इसको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स एंड सिक्स थ्री ज़ा एटीन। इसको हम थोड़ा इजी कर लेते हैं, एक साथ कहीं कंफ्यूजन ना हो, तो हमने इसको पार्ट पार्ट में मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन ये लिख लिया। उसके बाद बाकी के जितने टूज हैं लाइक टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट एंड एट टू ज़ा सिक्सटीन, ये हम लिख लेते हैं। उसके बाद आप सिक्सटीन और एटीन को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा टू एटी एट। तो टू एटी एट जो है वो हमारा LCM हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में है टेन, फिफ्टीन एंड ट्वेंटी। इसको हम फैक्टराइज स्टार्ट करते हैं। तो टेन को करेंगे तो इसको हम टू से करते हैं तो ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन और ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। इसको हम करते हैं थ्री से तो हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। ट्वेंटी को हम करते हैं टू से, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, देन टू फाइव ज़ा टेन एंड देन फाइव वन ज़ा फाइव। तो ये हमने फैक्टराइज कर लिया। अब हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं। तो टेन के फैक्टर्स हो जाएंगे टू इंटू फाइव, फिफ्टीन के फैक्टर्स हो जाएंगे थ्री इंटू फाइव और ट्वेंटी के फैक्टर्स हो जाएंगे two into two into five.
अभी हम इसके कॉमन फैक्टर लिख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे फाइव है सेकेंड नंबर में और थर्ड नंबर में भी फाइव है, मतलब ये तीनों क्या है, कॉमन फैक्टर है। अभी देखते हैं कुछ और कॉमन है क्या यहाँ पे। अच्छा स्टूडेंट, इसमें आपको ध्यान रखना है कि LCM और HCM एफसीएफ में यही डिफरेंस है कि जब आप LCM फाइंड आउट करते हैं तो अगर कोई नंबर किसी टू नंबर में भी कॉमन है तो भी आप उसको कॉमन फैक्टर ले सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टू है और यहाँ पे टू है, लेकिन यहाँ पे टू नहीं है, बट एटलीस्ट टू नंबर्स में वो क्या है, कॉमन है, तो उसको भी आप एज अ कॉमन फैक्टर ले सकते हो। बट अगर आप LCM फाइंड आउट कर रहे हो so it should be common in all three numbers, but once you are finding the LCM, if it is common in any two numbers, that also you can take it as a common factor. So therefore we can write LCM equals to, तो फर्स्ट कॉमन फैक्टर हमारा क्या था, फाइव था, इंटू सेकेंड कॉमन फैक्टर क्या हो गया, टू हो गया। जो भी कॉमन फैक्टर लेते हैं उसमें हम सिर्फ एक ही नंबर को लिखते हैं, वो याद रखना। ये भी हम इसको कॉमन फैक्टर लेंगे क्योंकि वो दो में कॉमन है, but still we can take it as a common factor. तो ये हो जाएगा फाइव इंटू टू इंटू, ये हो गया common factor. Now what are the non common factors, three, three है हमारा नॉन कॉमन फैक्टर और ये जो टू है वो है हमारा नॉन कॉमन फैक्टर। अब हम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन और टेन थ्री ज़ा थर्टी एंड थर्टी टू ज़ा सिक्सटी, तो हमारा LCM हो जाएगा सिक्सटी। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में है फोर्टी फाइव एंड एटी सिक्स। तो उसको हम स्टार्ट करते हैं फैक्टराइज करना। फोर्टी फाइव जो है वो थ्री से डिवाइड हो सकता है, तो हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। नेक्स्ट हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड then five one ज़ा फाइव। एटी सिक्स को हम डिवाइड करते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू फोर ज़ा एट एंड टू थ्री ज़ा सिक्स। अभी क्या आ गया, फोर्टी थ्री आ गया। तो फोर्टी थ्री जो है वो क्या है, एक प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर का मतलब है वो या तो फोर्टी थ्री से डिवाइड होगा या वन से होगा। That means कोई किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होगा। तो हम इसको सिंपली लिख सकते हैं फोर्टी थ्री वन ज़ा फोर्टी थ्री। अब हम इसके फैक्टर्स को लिख लेते हैं। तो फोर्टी फाइव के फैक्टर्स हो जाएंगे थ्री इंटू थ्री इंटू फाइव और एटी सिक्स के फैक्टर्स हो जाएंगे टू इंटू फोर्टी थ्री। अभी हम फाइंड आउट करते हैं कॉमन फैक्टर। यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं है, है ना, आप देख सकते हैं कि कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है। सो हमको इसको सभी को मल्टीप्लाई करना होगा। तो हम लिख सकते हैं LCM equals to three into three into five into two into forty three.
सो उसको आप पार्ट में भी कर सकते हैं मल्टीप्लाई। थ्री थ्री से कितना हो जाएगा नाइन एंड नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव इंटू ये फोर्टी थ्री टू ज़ा हो जाएगा एटी सिक्स। तो आप फोर्टी फाइव और एटी सिक्स को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा three thousand eight hundred and seventy और ये हो जाएगा आपका LCM. ओके, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है फिफ्टीन, थर्टी एंड नाइन्टी। तो फिफ्टीन को हम डिवाइड कर सकते हैं थ्री से, तो ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव वन ज़ा फाइव। थर्टी को हम डिवाइड कर सकते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू एंड टू फाइव ज़ा टेन। नेक्स्ट ये हम कर सकते हैं थ्री से, तो ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड then ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। इसको हम करते हैं टू से डिवाइड, ये हो जाएगा टू फोर ज़ा एट एंड टू फाइव ज़ा टेन। अभी आ गया फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव मीन्स ये फाइव से भी डिवाइड हो सकता है और थ्री से भी हो सकता है, तो हम करते हैं इसको थ्री से डिवाइड, तो ये हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अभी हम इसको फिर से थ्री से डिवाइड कर सकते हैं, ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। तो हमने इसको फैक्टराइज कर लिया। अब हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं फिफ्टीन, थर्टी और नाइन्टी के। तो फिफ्टीन के फैक्टर्स हो जाएंगे थ्री इंटू फाइव, थर्टी के फैक्टर्स हो जाएंगे टू इंटू थ्री इंटू फाइव और नाइन्टी के फैक्टर्स हो जाएंगे two into three into three into five. Okay, so अभी हम इसके कॉमन फैक्टर फाइंड आउट करते हैं। तो कॉमन फैक्टर में पहला तो हमको ये कॉमन दिख रहा है फाइव, फाइव और फाइव हमको कॉमन दिख रहा है, और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको थ्री, थ्री और थ्री ये भी आपको कॉमन दिख रहा है, ठीक है। अभी ये टू और टू यहाँ पे टू नहीं है, बट LCM में हम अगर कॉमन किसी दो नंबर पे है तो भी हम ले सकते हैं, तो ये भी हमारा टू जो है वो कॉमन नंबर हो गया। तो अब हम इसके LCM फाइंड आउट करते हैं। So therefore LCM equals to common factor लिखते हैं। तो पहला कॉमन फैक्टर हम लिख सकते हैं five into second common factor is three, third common factor is two into what are the non common factor, only three is there as a non common factor, ये हमने लिख लिया। अब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं, तो इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी एंड थर्टी थ्री ज़ा नाइन्टी, तो हमारा LCM हो जाएगा नाइन्टी।
ओके, अब हम इसको फैक्टराइज कर सकते हैं। तो फाइव प्लस वन होता है सिक्स, सिक्स का मतलब है हम इसको थ्री से फैक्टराइज कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अभी इसको हम डिवाइड कर सकते हैं फाइव से, ये हो जाएगा फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव एंड सेवन वन ज़ा सेवन। अभी वन नाइन्टी फाइव है तो वन नाइन्टी फाइव को आप ऐड करेंगे तो nine plus one ten plus five fifteen, that means it can divide by three. तो हम इसको थ्री से डिवाइड करते हैं तो ये हो जाएगा थ्री सिक्स ज़ा एटीन और ये वन इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा फिफ्टीन, तो हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। Now sixty five मतलब हम इसको फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव, ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अभी थर्टीन आ गया तो थर्टीन एक प्राइम नंबर है तो हम इसको एज it is thirteen से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। अभी हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं। वन ज़ीरो फाइव के फैक्टर्स हो जाएंगे three into five into seven and one ninety five के फैक्टर्स हो जाएंगे three into five into thirteen. इसके बाद हम इसके कॉमन फैक्टर्स देखते हैं। तो कॉमन फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, ये थ्री और थ्री कॉमन है और फाइव और फाइव इसमें कॉमन है। सेवन और थर्टीन जो है वो है हमारे non common factor. So we can write therefore LCM equals to common factor are three multiply by five multiply by non common factor that is seven into thirteen. आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन इंटू आप थर्टीन सेवन ज़ा मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी वन आएगा। इनको आपस में आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आएगा one three six five, one thousand three hundred and sixty five. ये आपका LCM हो जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं फैक्टराइज करना ट्वेल्व को। तो इसको हम डिवाइड कर सकते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, then to three ज़ा सिक्स एंड थ्री वन ज़ा थ्री। फिफ्टीन है, हम इसको थ्री से कर सकते हैं, ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव वन ज़ा फाइव। फोर्टी फाइव है, इसे हम थ्री से कर सकते हैं तो ये हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री और ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, then three five ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव वन ज़ा फाइव। तो ये हमने इसको फैक्टराइज कर लिया है। अब हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं। तो ट्वेल्व के फैक्टर्स हो जाएंगे two into two into three और फिफ्टीन के फैक्टर्स हो जाएंगे थ्री इंटू फाइव, फोर्टी फाइव के फैक्टर्स हो जाएंगे three into three into five. Now अभी इसके कॉमन फैक्टर फाइंड आउट करते हैं। तो कॉमन फैक्टर हो जाएंगे लेट चेक, टू नहीं है कॉमन फैक्टर, थ्री को हम ले सकते हैं कॉमन फैक्टर, यहाँ है, इधर है, और ये थर्ड थ्री हो जाएगा कॉमन फैक्टर। अभी ये फाइव और फाइव जो है फिफ्टीन और फोर्टी फाइव में, ये भी हम एज अ कॉमन फैक्टर ले सकते हैं, बट टू यहाँ पे नहीं है, मतलब सेम नंबर के आपको नहीं लेना है, किसी दूसरे नंबर में अगर कहीं अदर टू प्लेसेस में पे टू होता है तो हम उसको कॉमन फैक्टर ले सकते थे, बट अभी हम नहीं ले सकते। तो हम लिख सकते हैं therefore L C M equals to common factor. Common factor क्या है, three into five is the common factor multiply by two into two into three. देखो ये थ्री थ्री और थ्री कॉमन था तो हमने इसमें से एक वन थ्री लिया, ये फाइव और फाइव में से हमने एक वन फाइव लिया, ये टू टू, ये टू टू हमने लिखा और ये थ्री को हमने एज it is यहाँ पे लिख दिया। अब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं, तो अब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, थर्टी टू ज़ा सिक्सटी एंड सिक्सटी थ्री ज़ा वन एटी। तो ये हो जाएगा हमारा LCM. हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है सिक्सटी थ्री एंड एटी वन, तो इसको हम फैक्टराइज करना स्टार्ट करते हैं। सो let's start with three, तो this will be three to ज़ा सिक्स एंड थ्री वन ज़ा थ्री। ना ट्वेंटी वन आता है हमारे थ्री के टेबल पे, तो ये हो जाएगा थ्री सेवन ज़ा twenty one and then seven one ज़ा सेवन। अभी एटी वन मतलब एट प्लस वन नाइन हो गया, नाइन मतलब वो थ्री के टेबल से डिवाइड हो सकता है, तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स एंड ये हो जाएगा कितना, ये थ्री टू ज़ा सिक्स था, ये टू बाकी था तो इसके सामने आ गया, तो ये बन गया ट्वेंटी वन। तो हम लिख सकते हैं थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन और ये हो जाएगा थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन और ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड then three one ज़ा थ्री। तो ये हमने इसको फैक्टराइज कर लिया। अब इसके बाद हम इसको क्या करने वाले हैं, हम इसके फैक्टर्स लिखने वाले हैं। तो सिक्सटी थ्री के फैक्टर्स हो जाएंगे थ्री इंटू थ्री इंटू सेवन और एटी वन के फैक्टर्स हो जाएंगे three into three into three into three. अब इसके कॉमन फैक्टर हो जाएंगे ये थ्री और थ्री कॉमन फैक्टर, ये थ्री और ये थ्री हो जाएगा कॉमन फैक्टर, और बाकी के जितने बचे हैं वो हो जाएंगे non common factor. So therefore we can write LCM equals to three into three into seven into three into three. अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड नाइन सेवन ज़ा कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री थ्री ज़ा नाइन। अभी आप इसको सिक्सटी थ्री से नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा फाइव सिक्सटी सेवन और ये हो जाएगा आपका LCM.
अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। तो स्टार्ट करते हैं एटीन से, तो ये हो जाएगा टू नाइन ज़ा एटीन एंड then three three ज़ा नाइन एंड थ्री वन ज़ा थ्री। थर्टी सिक्स को स्टार्ट करते हैं, ये हम डिवाइड कर सकते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन। अभी आ गया एटीन, तो ये भी हम टू से डिवाइड कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा टू नाइन ज़ा एटीन एंड then three three ज़ा नाइन और ये हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री। ट्वेंटी सेवन को हम करते हैं थ्री से डिवाइड, तो हो जाएगा थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री। तो ये हमने इसको फैक्टराइज कर लिया। अब हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं। तो एटीन के फैक्टर्स हो जाएंगे two into three into three, thirty six के फैक्टर्स हो जाएंगे two into two into three into three और ट्वेंटी सेवन के फैक्टर्स हो जाएंगे three into three into three. तो ये हमने इसके फैक्टर्स लिख लिए। अब हम फाइंड आउट करते हैं कॉमन फैक्टर्स। और कॉमन फैक्टर्स क्या हो जाएंगे यहाँ पे, आ, सबसे पहला ये थ्री, ये थ्री और ये थ्री हमारा क्या हो गया, कॉमन फैक्टर हो गया। और ये थ्री, ये थ्री और ये थ्री, ये भी हमारा सेकेंड पेयर मिल गया कॉमन फैक्टर का। अभी आप देख सकते हैं ये टू और ये टू, ये भी क्या है, कॉमन है। उसके बाद ये टू और ये थ्री बाकी है, ठीक है। तो इनके पेयर नहीं बन पाए, तो हम इसको we can take it as a non common factor. So therefore we can write LCM equals to common factor. So सबसे पहले हम ये थ्री लेते हैं कॉमन फैक्टर, देन ये सेकेंड वाले थ्री लेते हैं common factor, then we will take this two as a common factor, then what are the non common factor, that is two into three. Okay, so ये हमने लिख लिया। अब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड नाइन टू ज़ा एटीन। तो ये लिख लेते हैं eighteen multiply by three, three to ज़ा सिक्स। सो एटीन में आप सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा वन ज़ीरो एट। ये हो जाएगा हमारा LCM. ओके, तो स्टूडेंट हमने क्वेश्चन नंबर वन जो है वो कंप्लीट कर लिए, पूरे टेन सम्स इसके कर लिए। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू में क्या है। Find the HCF and LCM of the numbers given below. मतलब जो नंबर्स दिए हुए हैं उनका हमको HCF भी फाइंड आउट करना है और LCM भी फाइंड आउट करना है। Verify that their product is equal to the product of the given numbers. मतलब क्या होता है कि जब हम HCF और LCM दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका जो सम होता है वो उसको सॉल्व करने के बाद जो आंसर होता है वो बिल्कुल एग्जैक्टली उतना ही आता है जितना हम ये टू नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है। तो पहले तो हमको क्या करना होगा, थर्टी टू और थर्टी सेवन का हमको HCF और LCM फाइंड आउट करना है। उसके बाद हमको HCF और LCM को मल्टीप्लाई करना है। उनको मल्टीप्लाई करने के बाद जो प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, वो बिल्कुल सेम होगा जब हम थर्टी टू और थर्टी सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैं आपको सॉल्व करके बताती हूँ कि इसको हम कैसे कर सकते हैं। सो HCF और LCM फाइंड आउट करने के लिए हमको पहले इनको फैक्टराइज तो करना ही होगा, तो वो हम कर लेते हैं। तो पहले हम थर्टी टू को फैक्टराइज करते हैं। हम टेबल ऑफ टू यहाँ पे यूज़ करेंगे तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब ये फर्दर फैक्टराइज हो सकता है टू से, तो ये हो जाएगा टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, और ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, और ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू। हमने इसको फैक्टराइज कर लिया। अभी जो थर्टी सेवन है वो एक प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर का मतलब है वो या तो वन से डिवाइड होगा या इटसेल्फ होगा। तो हम इसको इटसेल्फ करते हैं, that is thirty thirty seven one ज़ा थर्टी सेवन। तो हमने इसको फैक्टराइज कर लिया। अब फैक्टराइज करने के बाद हम इसके फैक्टर्स लिखते हैं। तो थर्टी टू के फैक्टर्स हो जाएंगे two into two into two into two into two. हमने इसके फैक्टर्स लिख लिए। अब हम लिखेंगे थर्टी सेवन के फैक्टर्स। तो थर्टी सेवन के फैक्टर्स क्या हो जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, थर्टी सेवन है। ओके, तो अभी हम इनके कॉमन फैक्टर फाइंड आउट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है। ओके, अगर इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो HCF जो होता है वो क्या होता है, वन होता है। तो सबसे पहले हम लिख सकते हैं कि HCF जो है वो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं है। उसके बाद हम फाइंड आउट करते हैं इसका LCM. तो इसका हम LCM फाइंड आउट करेंगे तो हम कॉमन फैक्टर और नॉन कॉमन फैक्टर लिखते हैं LCM के लिए। तो कॉमन फैक्टर तो कुछ भी नहीं है, तो जितने बाकी नॉन कॉमन फैक्टर्स हैं वो हम लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा two into two into two into two into two into thirty seven. Next हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन एंड सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू। तो thirty two into thirty seven. अगर आप जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, वन वन एट फोर। तो आपको इसको रफ में आपको इसको मल्टीप्लाई करके देखना है। मतलब हमने क्या किया, HCF और LCM जो है वो फाइंड आउट कर लिया। अब हम इसको वेरीफाई करेंगे कि इनका जो product of HCF and LCM है that is equals to the product of two numbers और नॉट। तो टू नंबर्स कौन कौन से हैं इसमें, टू नंबर्स हैं थर्टी टू और थर्टी सेवन। तो हम इसको वेरीफाई करते हैं। अभी वेरीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम फाइंड आउट करते हैं प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स।
So product of two numbers, product of two numbers क्या हो जाएगा? क्या क्या है हमारे टू नंबर्स? तो हमारे टू नंबर्स हैं 32 एंड 37। तो 32 और 37 को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो वो कितना हो जाएगा? 1184। ये आपको रफ में इसको मल्टीप्लाई करके देख लो, तो ये हो जाएगा product of two numbers. Now verify करने के लिए हमने प्रोडक्ट को किया मल्टीप्लाई। अब हम करते हैं product of HCF and LCM. तो HCF और LCM को हमको मल्टीप्लाई करना होगा, उसका प्रोडक्ट फाइंड आउट करना होगा। तो HCF कितना है? 1 है, और LCM हमने कितना फाइंड आउट किया था? 1184। आप 1184 मल्टीप्लाई बाय 1 करेंगे तो आपका सेम नंबर आएगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि product of two number and product of HCF जो है वो सेम है। That means ये हमने इसको वेरीफाई कर लिया है। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 46 एंड 51। तो 46 को हम फैक्टराइज करते हैं 2 से, तो ये हो जाएगा 2 टू ज़ा 4 एंड 2 थ्री ज़ा 6। अभी 23 क्या है? एक प्राइम नंबर है, तो हम इसको सिंपली 23 वन ज़ा 23 हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। अभी 51 है तो 51 में 5 प्लस 1 होता है 6, that means it can divide by 3। तो ये हम लिख सकते हैं 3 वन ज़ा 3 एंड 3 सेवन ज़ा 21। अभी 17 भी क्या हो गया? एक प्राइम नंबर हो गया, तो प्राइम नंबर भी क्या होगा? सेम नंबर से ही डिवाइड होगा, तो ये हो जाएगा 17 वन ज़ा 17। तो इसके फैक्टर्स हो जाएंगे, 46 के फैक्टर्स हो जाएंगे 2 इंटू ट्वेंटी थ्री एंड जो 51 है उसके फैक्टर्स हो जाएंगे 3 इंटू सेवनटीन। ओके, अभी आप इसमें देखेंगे कि कॉमन फैक्टर क्या है, कुछ भी नहीं है, कॉमन फैक्टर हमको कुछ भी नहीं दिख रहा है। So therefore we can write HCF equals to कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। क्यों 1 होगा? क्योंकि कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। और LCM कितना हो जाएगा, LCM मतलब common factor into non common factor. तो नॉन कॉमन फैक्टर यहाँ पे सब हैं क्योंकि कॉमन फैक्टर कुछ भी नहीं है, तो हम लिख सकते हैं two into twenty three into three into seventeen. इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी थ्री टू ज़ा कितना हो जाएगा, 46 हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय सेवनटीन थ्री ज़ा हो जाएगा 51। अभी आपको इसको वीडियो को पॉज करके आप इसको मल्टीप्लाई कीजिए 46 को और 51 को। वंस आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा 2346, है ना। तो ये हमारा हो जाएगा product of HCF and LCM। अब हम इसको वेरीफाई करते हैं, तो वेरीफाई करने के लिए हम लिखेंगे product of two numbers. So product of two numbers, which two numbers?
Forty six and fifty one. So product of two numbers that is forty six and fifty one, आपको जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा two three four six. Okay, then afterward what you will do, product of HCF and LCM. So HCF कितना था? वन था, इनटू LCM हमने कितना फाइंड आउट किया था? Two three four six. तो once you will multiply this, one ज़ा means same number only, so two three four six. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर भी सेम है और product of HCF and LCM भी सेम है। That means हमने यहाँ पे इसको वेरीफाई कर दिया, तो ये हो जाएगा हमारा answer. Okay, so next question start करते हैं, थर्ड वन। तो ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव वन ज़ा फाइव। सिक्सटी को हम डिवाइड कर सकते हैं टू से, तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा six, zero you can write as it is. ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू एंड टू फाइव ज़ा ten. Fifteen means it can divide by three, three five ज़ा फिफ्टीन और ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। उसके बाद हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं। तो फिफ्टीन के फैक्टर्स हो जाएंगे थ्री इंटू फाइव, सिक्सटी के फैक्टर्स हो जाएंगे two into two into three into five. अभी इसके कॉमन फैक्टर्स क्या हैं आप देख सकते हैं, ये थ्री और ये थ्री फाइव यहाँ पे कॉमन है और ये फाइव और ये फाइव जो है वो क्या है, कॉमन है। तो हमारा HCF क्या हो जाएगा, कॉमन फैक्टर्स, मतलब थ्री कॉमन है तो हम थ्री लिख सकते हैं और फाइव कॉमन है तो हम फाइव लिख सकते हैं। सो ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो हमारा HCF कितना हो गया यहाँ पे, फिफ्टीन। अभी LCM, LCM मतलब कॉमन फैक्टर, कॉमन फैक्टर हो जाएंगे three into five common factor multiply by non common factor, multiply by non common factor means two into two. इसको आप मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड फिफ्टीन टू ज़ा, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी एंड थर्टी टू ज़ा सिक्सटी। तो ये हो जाएगा सिक्सटी आपका क्या हो जाएगा, LCM हो जाएगा। अभी हम इसको वेरीफाई करते हैं। तो वेरीफाई हम कैसे करेंगे, product of two numbers. So product of two numbers, what are our two numbers, हमारे टू नंबर्स हैं फिफ्टीन इंटू सिक्सटी। तो फिफ्टीन इंटू सिक्सटी को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी और ये हो जाएगा zero, that means nine hundred. Okay, now the second step is product of HCF and LCM. तो product of HCF and LCM क्या हो जाएगा, HCF कितना है, फिफ्टीन है, और आपका जो LCM है वो कितना है, 60 है। तो आप 15 में 60 को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको कितना मिलेगा, 900। दैट मीन्स आप देख सकते हैं कि आपका product of two numbers and the product of HCF and LCM दोनों सेम है। दैट मीन्स हमने इसको यहाँ पे वेरीफाई कर लिया। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये भी हमारा 2 से डिवाइड हो सकता है, तो ये हो जाएगा टू नाइन ज़ा एटीन और ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री। अभी 63 को हम 3 से डिवाइड कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री वन ज़ा थ्री। अगेन इसको हम 3 से डिवाइड कर सकते हैं, ये हो जाएगा थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन और ये हो जाएगा सेवन वन ज़ा सेवन। अभी हम इसके फैक्टर्स लिख लेते हैं। फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, 18 के फैक्टर्स हो जाएंगे two into three into three और 63 के फैक्टर्स हो जाएंगे थ्री इंटू थ्री इंटू सेवन। अभी इसके कॉमन फैक्टर्स क्या हैं आप देख सकते हैं, ये 3 और ये 3 कॉमन है, ये 3 और ये 3 क्या है, कॉमन है। तो हमारा HCF कितना हो जाएगा, HCF equals to 3 into 3। So 3 into 3 हमारा HCF हो जाएगा 9 और LCM, LCM मतलब common factor that is 3 into 3 into non common factor that is 2 into 7। इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन और नाइन टू ज़ा एटीन। ओके, एटीन सेवन ज़ा कितना हो जाएगा, 126। तो ये हमारा LCM हो जाएगा 126। अब हम इसको वेरीफाई करते हैं। तो वेरीफाई करने के लिए हम लिखते हैं product of two numbers. Product of two numbers means हमारे टू नंबर्स कौन कौन से हैं, 18 एंड 63 है। सो 18 और 63 को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा 1134। And the next step is the product of HCF and LCM। तो product of HCF and LCM कितना हो जाएगा, 9 इंटू 126। तो आप वीडियो को पॉज करो और इसको मल्टीप्लाई करो। Once you will multiply then you will get 1134. That means the product of two numbers equals to the product of HCF and LCM. तो ये हो जाएगा हमारा आंसर।
हमारा लास्ट क्वेश्चन है 78 एंड 104। तो 78 को हम मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हैं 2 से, तो ये हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स और ये हो जाएगा टू नाइन ज़ा एटीन। अभी 39 को हम 3 से डिवाइड कर सकते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन। अभी 13 क्या है, एक प्राइम नंबर है, तो इसको हम 13 से ही डिवाइड करेंगे, तो ये हो जाएगा थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। अभी 104 को हम 2 से डिवाइड करेंगे, ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, देन अगेन हम 2 से डिवाइड कर सकते हैं, हो जाएगा टू टू ज़ा फोर एंड टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। देन 2 से हम डिवाइड करेंगे, हो जाएगा टू वन ज़ा टू एंड टू थ्री ज़ा six. 13 again it's a prime number, so we can divide it directly, 13 ones are 13. Now we will write the factors of 18 is 2 into 3 into 13, and what are the factors of 104? That is 2 into 2 into 2 into 13. ये हमने इसके फैक्टर्स लिख लिए। नाउ कॉमन फैक्टर्स आप देख सकते हैं, ये 2 और ये 2 क्या है, इसके कॉमन फैक्टर्स हैं, और ये 13 और ये 13 भी कॉमन फैक्टर है। उसके अलावा आप कोई भी कॉमन फैक्टर यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, तो हम लिख सकते हैं HCF equals to two into thirteen, so thirteen to ज़ा ट्वेंटी सिक्स, ये हो जाएगा हमारा HCF और LCM हो जाएगा हमारा common factor that is 2 into thirteen into non common factor that is 3 into two into two. अभी आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टीन टू ज़ा हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, मल्टीप्लाई ये करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। सो ट्वेंटी सिक्स में आप ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करो तो आपको मिलेगा 312। सो इसको आप ये क्या हो जाएगा आपका LCM हो जाएगा। Once you will find the LCM, आपको क्या करना होगा, नेक्स्ट स्टेप करना होगा, दैट इज प्रोडक्ट वेरीफाई करना है आपको। Okay, so the product of two numbers, so product of two numbers, which two number, 78 into 104। तो आपको 78 और 104 को आपको मल्टीप्लाई करना होगा। Once you will multiply then you will get eight thousand one hun-, eight thousand one hundred and twelve. ये आपको क्या मिल जाएगा, इसका, अ, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स हो जाएगा। उसके बाद हम इसको वेरीफाई करते हैं with the product of HCF and LCM. तो product of HCF and LCM कितना हो जाएगा आपका, H C, HCF कितना आया था 26, सो 26 multiply by LCM that is 312। Once you will multiply the HCF in पे हमने वेरीफाई कर लिया। और ये फॉर्मूला आप हमेशा याद करके रखिए क्योंकि आगे हम इसको यूज करने वाले हैं practice Set 14 में। That is the product of two numbers equals to the product of HCF and LCM.
I hope student हमने यहाँ पे इसको कंप्लीट कर लिया है और आपको ये समझ में आ गया है। तो आप इसको प्रैक्टिस कीजिए। डेफिनेटली जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतने अच्छे से आप सम्स कर सकते हैं। तो इसको मैं अभी यहीं स्टॉप करती हूँ और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, that is practice set 14 करेंगे हम। Bye bye.